हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे what is bathos. Bathos एक literary डिवाइस है। कॉलिन डिक्शनरी में इसकी डेफिनेशन है, it is a sudden change in speech और writing from a serious और important subject to a ridiculous और वेरी ऑर्डिनरी वन। हिंदी में कोई राइटर कोई स्पीच लिख रहा है या स्पीच बोल रहा है या कोई राइटिंग कोई स्पीच लिखी लिखी जा रही है, वो लिखते लिखते सीरियस सब्जेक्ट पे लिख रहा है, मगर सीरियस सब्जेक्ट से लिखते लिखते उसने कहीं बीच में किसी ऑर्डिनरी सब्जेक्ट पे लिखने लग गया। तो ये उतार जो होता है ये bathos कहलाता है कि सीरियस सब्जेक्ट के ऊपर लिख रहा था मगर बाद में वो ऑर्डिनरी सब्जेक्ट पे लिखने लग जाता है। तो ये जो उतार है, ये जो चेंज है, ये आपका bathos कहलाता है। ये जो bathos का इस्तेमाल पोएम के अंदर किया जा सकता है, प्ले में किया जा सकता है, स्टोरी में हो सकता है और फिल्म के अंदर भी किया जा सकता है। bathos का जो टर्म है वो अपने आप में ग्रीक वर्ड है और इसको मतलब होता है डेप्थ। ग्रीक टाइम में, ग्रीक लैंग्वेज का मतलब है डेप्थ। मगर अलेक्जेंडर the pope 1728 के अंदर वो पहले पर्सन थे जिसने इसका टर्म को अप्लाई करा अपने वर्क में। और कहाँ कब किया? उनके टाइम पर कुछ नॉवलिस्ट और पो-, पोइट्स थे जो ऐसी पोइट्री लिख रहे थे जिसको उन्होंने कहा कि इस तरह से पोइट्री नहीं लिखी जाती, और उनको क्रिटिसाइज और रिडिक्यूल करने के लिए, सटायर करने के लिए, सेटराइज करने के लिए उन्होंने इस टर्म को इस्तेमाल किया अपने वर्क के अंदर। तो उन्होंने एक वर्क लिखा, एक ऐसे लिखा था पेरी bathos और the art of sinking in poetry, और उसके अंदर उन्होंने इस टर्म का इस्तेमाल किया bathos का 1727 के अंदर। इसका मतलब था to criticise bad novelist and poets जो उनके समय में थे। इसलिए एक्चुअली ये जो टर्म है bathos, ये पैरोडी है किसका? लॉन्गिनस ने एक वर जो, जो, जो ऐसे, ऐसे का जो इनका टाइटल है, ऐसे का जो उन्होंने लिखा था पेरी bathos और the art of sinking in poetry, ये अपने आप में एक पैरोडी था किसका? लॉन्गिनस ने एक वर्क लिखा था पेरी हप्साउस, हप्सस और the art of the sublime. हो सकता है कि मैं पेरी हप्सस का प्रोनाउंसिएशन गलत हो, मगर ये उनका वर्क था जो कि पैरोडी था जो कि अलेक्जेंडर पोप ने जो ऐसे लिखा था। Example, not louder shrieks to pitying heavens are cast when husbands और when lap dogs breathe their last. The rape of the lock जो कि अलेक्जेंडर the pope ने की मॉक हेरोइक पोएम है ये। इसके अंदर पोप इन लाइंस में क्या कह रहा है कि वो पोप जो ह्यूमरसली क्या कर रहा है कि जो डेथ है, डॉग की जो डेथ है उसको कंपेयर कर रहा है एक हस्बैंड की डेथ के साथ। तो ये एक अपने आप में एक bathos है कि मतलब बात हो रही है, बात हो रही है हस्बैंड की डेथ की और उसको कंपेयर किया जा रहा है डॉग की डेथ के साथ। ऐसे ही so passed the strong heroic soul away and when they buried him the little port had seldom seen a costly funeral. ये लॉर्ड टेनिसन ने लिखी है एनोक आर्डन। उसमें इसमें क्या हो रहा है कि एक सेलर है एनोक आर्डन, वो जो है टेन ईयर्स से जब एनोक आर्डन दस साल बाद अपने घर लौटता है तो वो देखता है कि वो उसे पता लगता है कि उसकी फैमिली जो है बिल्कुल उसको भूल चुकी है और उसकी वाइफ ने दोबारा से शादी कर ली है, उसका भी बच, उनके भी बच्चे हैं और वो बहुत बुरी तरह से टूट जाता है इस कंडीशन को देख के और वो मर जाता है। और तब उसकी फैमिली जो है उसका फ्यूनरल करती है और फ्यूनरल के टाइम में वो जो है, आप इमेजिन करिए कि वो लोग फ्यूनरल में जो कॉस्ट आई थी कि कितनी कॉस्ट खर्चा हुआ है उसको वो गिन रहे थे। तो आप सोचिए कि बात हो रही है किसी व्यक्ति का, उसके हस्बैंड की डेथ हुई थी, मगर इस पोएम के अंदर लास्ट में दिखाया था कि किस तरह से फ्यूनरल के कॉस्ट को कॉस्ट को गिना जा रहा था। तो ये चीज़ देख सकते हैं आप कि कितने सीरियस मैटर से कितने रिडिकुलस मैटर पे बात इस पोएम के अंदर होती है एनोक आर्डन में जो लॉर्ड टेनिसन बताता है। तो ये अपने आप में एक bathos है कि आप एक सीरियस सब्जेक्ट से एक रिडिकुलस सब्जेक्ट की ओर टर्न करते हैं, मुड़ते हैं, उस पर उतरते हैं, तो ये अपने आप में एक bathos कहलाता है। Thank you.